एक समय की बात है जंगल के पास एक लकड़ारा रहता था वो जंगल में लकड़ी एकटा करता था और उन्हें पास के बाजार में बेचता था कुछ पैसो के लिए एक दिन की बात है वो एक पेट काड़ रहा था तब ही हुआ एक की गल्दी से उसकी कुलहड़ी पास की एक नदी में गिर गई नदी बहुत ज़्यादा गिर गहरी थी और वास्तों में तेजी से बह रही थी उसने बहुत प्रहतने की अपने कुलहड़ी को खोजने की लेकिन उसे वो वहा नहीं मिली अब उसे लगा की उसने कुलहड़ी खोदी है वह दुखी होकर वो नदी के किनारे बैठकर रूने लगा उसके रूने की आवास सुनकर नदी के पगवान उठे और उसे लकड़ारे स नदी के पगवान को उस लकड़ारे के उपर दया आई और वो उसकी मेहनत और सच्चाई देखा देखकर उसकी मदद करने की पेसक किसकी वो नदी में गायब हो गए और एक सुनरी कुलाडी वापस लाया लेकिन लकड़ारे ने कहा कि ये उसका नहीं है वो फिर से गायब हो गए और अब की बार उन्होंने चांदी की कुलाड़ी लेकर वापस आये लेकिन इस बार पी लकड़ारे ने कहा कि ये कुलाड़ी उसका भी नहीं है अब नदी के पगवान पानी में पिर से गायब हो गई और अपकी बार वो एक लोहे की कुलाडी के साथ आपसाई लकड की कुलाडी देख लकडारा मुश्कारो कहा कि ये उसकी कुलाडी है नदी के पगवान ने लकडारे की मंदारी से परपावित होकर उसे सोने और चांदी की दूनल कुलाडी से पेट किया तो दोस्तो इस कहाने से में ये सिक मिलती है कि इमंदारी सर्वतम नित्ती है ठैंक्यू दोस्तो